हेलो फ्रेंट्स हम फिर आज आज यह 2019 का एक क्योशन लेकर जो की सर्फिस केमिस्ट्री का है तो देखते हैं कि क्या क्योशन है आड्सॉप्शन ऑफ गैस फॉलोज फ्रेंडलिक आइसोथर्म जैसे ही आपके पास एक सर्फिस है उसके उपर जब गैस एड्सॉप होती है सेंग इस्ट पर्ण हमस्त फिर्ण लॅफ होती है तो में पोईंट है कि वो कितने हें गैसा कर सकता है तो जो अजिए डोप्शन रिशो है प्रैश्र ओफ तगया से कैसे रिलेट करता है जो अडि़र्त धोड़्य करता है npd इसोथर्म्स उसमें से एग है फ्रेंडलिक जो मैंसली हम यूज करते हैं इन दा गिवन प्रॉट एकसी स्था मास अड्जोर्ब अड्जोर्बंट इस असर्फिस राइट तो हम मां लेते हैं कि एकस जो है वह क्या है our तो हमको यह पता लगाना है कि जो इनका रेशु है किसका रेशु मास्ट भाषर फ्रेंडली का इसो थर्म क्या कहता है एक्स बाय एम जो है वह किसके एक्वल होता है यह जो रिलेशन है किसी इंटर्मिडिट प्रेशर पर एक्वल होता है अगर मालो प्रेशर बहुत ही जाता लो है तो यह सिरफ प्रेशर प्रेशर बहुत जादा है तो यह चाहे कुछ भी प्रेशर हो उसका कोई मतलब नहीं लेकिन अगर प्रेशर बहुत लो है तो वह लिनियर रिलेशनशिप हो जाती है प्रेशर के साथ पर अभी हमने देखना है कि इसके साथ लिनियर रिलेशनशिप है या कुछ और है तो उसके लिए हम क्या करेंगे अगर आप ध्यान से देखें तो य-axis पे लोग x-by-m है और x-axis पे लोग p हैं तो आपको क्या लेना है लोग रित्मिक लेना है तो लोग ले लेंगे हम बोद साइड लोग x-by-m हो जाएगा यहां पे यहां हो जाएगा लोग लोग of sorry I should take small क्योंकि ideally इसका small ही abbreviation होता है kp1 by n हमको क्या पता है हमें यह पता है log of a b can be written as log a plus log p right तो अगर आप ऐसे लिख सकते हैं तो इसको कैसे लिख सकते है log of k plus log of p raised to power 1 by n अब यह जो पावर है उसको भी हम आगे लेकर आ सकते हैं क्या होता है log of a raised to power n है तो हम n log a लिख सकते हैं इसका बहुत ही simple सा reason है आप इससे यह प्रूव कर सकते है log of k plus 1 by n log of p अगया अब ध्यान से देखेंगे तो यह जो equation है वो किस तरीके की बनकी क्योंकि यह हमारा y axis पे है यह हमारा x axis पे है यह हमारा constant हो गया तो यह क्या हो गया? m यानि कि slope हो गया तो अगर मैं इसको linear line की equation होती है उसे compare करूँ तो y पे तो हमारा लोग x by m है x पे यह है तो m जो होगा यानि कि कि जो slope होगा उस line का वो मिर को क्या देदेगा 1 by n value देदेगा यानि कि मुझे बता देगा कि pressure की किस power पे वो dependency है तो हम slope कैसे निकाल सकते हैं किसी भी line का slope जैसे यहां पर यह line है log x by m यह है log p और तो यह है two units और यहां पर है four units राइट इन दोनों points के बीच का difference है वर्टिकल में वह है two units और horizontal में है four units तो जब भी हम slope निकालते है slope of a line कैसे निकाल सकते हैं delta y यानिगी change in y divided by delta x कि y में कितना change है divided by x में कितना change है तो y में आप देख सकते हैं इन दोनों points में कितना change है two units का change है और x में four का so it will be one by two है न तो यह आप किया गी slope of line और slope of line किस के एकवल थी one by n के एकवल तो m है one by two that is equals to one by n right तो friendly का iso thumb के कहता है x is equals to kp one by two की जगा क्या लेग सकते है one by two so the correct answer is one by two ऐसी और वीडियो के लिए चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेर करना बिलकुल मत भूलें पहला इकन दबा दीजिएगा ताकि आपको वीडियो आते ही पता लग चाहें और हम जल्दी lectures में स्टार्ट करने वाले हैं तो जो भी topic आपको पहले करना है प्लीज वसे comment section में राइट केजिए थैंक्क्यू बबाइ थेक्क्या